नमस्कार, स्वागत है आपका आज के ताज़ा और बड़ी समाचारों में। तो आइए जानते हैं खबरों को बारी बारी से। अगर इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि सभी प्रकार के latest news की जानकारी मिलती रहे। सौवीं किसान ट्रेन को PM Modi ने किया रवाना, कहा आमदनी बढ़ाने की दिशा में बड़ा कदम। जी हां, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने सोमवार को महाराष्ट्र के संगोला से पश्चिम बंगाल के शालीमार तक चलने वाली सौवीं किसान रेल को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। प्रधानमंत्री ने रेल को रवाना करने के बाद कहा कि कोरोना की चुनौती के बाद भी चार महीने में किसान का ये रेल नेटवर्क सौ के आंकड़े तक पहुंच गया है। महाराष्ट्र के किसानों को बंगाल के और बंगाल के किसानों को महाराष्ट्र तक अपनी उपज पहुंचाने की सुविधा मिल गई है। देश को जोड़ने वाली ट्रेन अब किसानों के माल को भी यहां से वहां तक पहुंचा रही है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इससे छोटे और सीमांत किसानों को भी बड़ा फायदा पहुंच रहा है, क्योंकि इसमें माल की कोई सीमा नहीं रखी गई है, यानी उपज का छोटा हिस्सा भी बाजारों में पहुंच रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि मुझे पता चला है कि एक किसान के अनार का तीन किलो कंसाइनमेंट और एक मुर्गी पालक का सत्रह दर्जन अंडों का कंसाइनमेंट भी इस ट्रेन के माध्यम से पहुंचाया गया है। PM Modi ने कहा कि किसान रेल सेवा देश के किसानों की आमदनी बढ़ाने की दिशा में एक बहुत ही बड़ा कदम है। इससे खेती से जुड़ी अर्थव्यवस्था में बड़ा बदलाव आएगा। इससे देश की कोल्ड सप्लाई चेन की ताकत भी बढ़ेगी। सरकार ने किसानों को फिर दिया बातचीत का न्योता, 30 दिसंबर को चर्चा के लिए बुलाया। जी हां, आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन कर रहे किसानों को बुधवार को बातचीत का न्योता दिया है। कृषि मंत्रालय के सचिव संजय अग्रवाल की ओर से किसान नेताओं को लिखी चिट्ठी में कहा गया है कि संयुक्त किसान मोर्चा ने 26 दिसंबर को सरकार को कहा है कि वो बातचीत के लिए तैयार हैं। हम बताना चाहते हैं कि भारत सरकार भी खुले मन से किसानों की बात सुनने को तैयार है। आप 30 दिसंबर को Delhi के विज्ञान भवन में दोपहर दो बजे आकर बैठक में शामिल हों। बैठक में कृषि कानूनों पर चर्चा होगी। नए कृषि कानूनों को लेकर किसान संगठनों और मोदी सरकार के बीच अब तक औपचारिक तौर पर छह दौर की वार्ता हो चुकी है, लेकिन अभी तक कोई नतीजा नहीं निकल सका है। बीते कुछ समय पहले बातचीत रुकी हुई थी। 26 दिसंबर को संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से जानकारी दी गई थी कि सभी किसान संगठनों से बातचीत के बाद उनके सरकार को प्रस्ताव भेजा गया है कि किसान प्रतिनिधियों और भारत सरकार के बीच अगली बैठक 29 दिसंबर 2020 को 11 बजे आयोजित की जाए। अब सरकार का इस पर जवाब आया है, जिसमें किसानों की ओर से बताई गई तारीख से एक दिन बाद यानी 30 दिसंबर को बैठक बुलाई गई है।
फास्टैग को लेकर एनएचएआई ने दी नई सुविधा, दूर हो जाएगी आपके पैसे से जुड़ी ये समस्या। जी हां, आपको बता दें कि नए साल यानी 1 जनवरी 2020 से देश के सभी टोल प्लाजा पर फास्टैग अनिवार्य कर दिया जाएगा। फास्टैग को लेकर लोगों के सामने कई दिक्कतें आ रही थी। उनमें से एक यह दिक्कत है कि उन्हें मालूम नहीं हो पाता था कि उनके फास्टैग खाते में बैलेंस है या नहीं, अगर है तो कितना है। इसी समस्या को दूर करने के लिए एनएचएआई ने अपने mobile app my FASTag app में एक नया फीचर चेक बैलेंस स्टेटस को जोड़ा है। ऐप का इस्तेमाल करने वाले वाहन अपना नंबर जैसे ही डालेंगे उन्हें बैलेंस का पता चल जाएगा। किसी कारण टोल प्लाजा पर सर्वर या फास्टैग अपडेट नहीं होने पर फास्टैग इस्तेमाल करने वाले लोग अपने वाहन के फास्टैग का स्टेटस आसानी से पता लगा सकेंगे। यह नया फीचर फास्टैग इस्तेमाल करता टोल ऑपरेटर दोनों के लिए मददगार साबित होगा। दोनों रियल टाइम बेसिस पर फास्टैग का बैलेंस चेक आसानी से कर सकेंगे। बीजेपी जेडीयू के रिश्तों में आई खटास, दो बड़े फैसलों से सीएम नीतीश ने कराया अपनी मजबूती का एहसास। जी हां, आपको बता दें कि Bihar में सरकार गठन के बाद से भाजपा जदयू यानी बीजेपी जेडीयू के बीच तकरार में अब दरार झलकने लगे हैं, लेकिन दोनों दल इससे फिलहाल इनकार करते हैं, मगर हालात कुछ और ही बयां कर रहे हैं। तथाकथित भाजपाई रणनीति से विधानसभा चुनाव के पहले से शुरू हुई लोजपा संग तनातनी राजनीतिक दुश्मनी में बदल चुकी थी, पर उसका प्रभाव अरुणाचल प्रकरण के बाद से दिखने लगा है। रविवार को राजनीतिक दल के रूप में जेडीयू की ओर से अपने स्वतंत्र और मजबूत अस्तित्व को ध्यान में रखकर लिए गए फैसले इसकी एक चेतावनी है। जदयू ने अपना नया राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना और भाजपा के प्रति कड़ी नाराजगी भी व्यक्त की। दोनों एक दूसरे से जुड़े हैं। यह भी संकेत है कि पार्टी ऐसे ही दमखम के साथ आगे बढ़ने वाली है और संख्या बल की वजह से छोटे भाई जैसा संबोधन उसे अब पसंद नहीं। जदयू कार्यकारिणी की बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की निरपेक्ष अभिव्यक्ति, आरसीपी सिंह को जदयू की कमान, मीडिया में राष्ट्रीय महासचिव केसी त्यागी के तल्ख बयान से साफ है कि सत्ता पक्ष के दो बड़े दल भाजपा और जेडीयू के संबंध पहले की तरह मधुर नहीं है। Delhi में 29 दिसंबर से चलेगी शीतलहर, ज़्यादा ठंडा रहेगा नया साल। जी हां, आपको बता दें कि देश की राजधानी में इस बार ठंड ज़्यादा पड़ने की संभावना है। Delhi एनसीआर में नया साल ज़्यादा ठंडा रहने का अनुमान है। मौसम विभाग के मुताबिक 29 दिसंबर से लेकर 3 जनवरी के बीच तेज से लेकर भीषण शीतलहर चलने की संभावना है। इसमें भी 31 दिसंबर को ज़्यादा शीतलहर चलने का अनुमान है। भारतीय मौसम विभाग ने इस दौरान न्यूनतम तापमान 3 से 4 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने की संभावना व्यक्त की है।
इसको लेकर लोगों को अलर्ट भी किया जा रहा है। नए साल में ठंड से विशेष सतर्कता बरतने की बात कही जा रही है। भारतीय मौसम विभाग क्षेत्रीय प्रमुख कुलदीप श्रीवास्तव के मुताबिक Delhi में 29 दिसंबर से शीतलहर की स्थिति शुरू हो जाएगी और 31 दिसंबर तक जारी रहेगी। 31 दिसंबर की सुबह Delhi में न्यूनतम तापमान 3 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ सकता है। 1 जनवरी से राष्ट्रीय राजधानी में तापमान बढ़ेगा। विभाग के मुताबिक शीतलहर 3 जनवरी तक चल सकती है। सोने और चांदी के दामों में बड़ा बदलाव। जी हां, आपको बता दें कि वैश्विक बाजार में तेजी के बाद सोमवार को Delhi सराफा बाजार में सोने और चांदी के भाव में तेजी देखने को मिली। एचडीएफसी सिक्योरिटीज ने इस बारे में जानकारी दी है। पीली धातु के अलावा आज चांदी की भी चमक बढ़ी है। यह लगातार दूसरा साल रहा जब सोने के दाम में लगातार बड़ी तेजी देखने को मिल रही है। 2020 में सोने का भाव करीब 28 फीसदी तक चढ़ा है। दरअसल coronavirus महामारी की वजह से निवेशकों ने सोने के सुरक्षित निवेश के तौर पर विकल्प में अधिक रुचि दिखाई है। Delhi सराफा बाजार में सोमवार को सोना एक सौ पचासी रुपये प्रति 10 ग्राम महंगा हुआ। इसके अलावा 10 ग्राम सोने का नया भाव उनचास हजार सात सौ सत्तावन रुपये के स्तर पर पहुंच गया। इसका पहले कारोबारी सत्र में सोने का भाव उनचास हजार पाँच सौ बहत्तर रुपये प्रति 10 ग्राम पर बंद हुआ था। इसी प्रकार आज चांदी की कीमतों में भी तेजी देखने को मिली। सोमवार को यहां चांदी का भाव तेरह सौ बाईस रुपये प्रति किलोग्राम बढ़कर अड़सठ हजार एक सौ छप्पन रुपये प्रति किलोग्राम पर पहुंच गया। इससे पहले कारोबारी सत्र में यह छियासठ हजार आठ सौ चौंतीस रुपये प्रति किलोग्राम पर बंद हुआ था। भारत में एक दिन में दर्ज हुए बीस हजार इक्कीस नए कोविड नाइन्टीन केस। जी हां, आपको बता दें कि देश में कोविड नाइन्टीन के एक दिन में बीस हजार इक्कीस नए मामले दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद संक्रमण के कुल मामले बढ़कर एक करोड़ दो लाख के पार हो गए हैं। वहीं केंद्र सरकार की ओर से कोविड नाइन्टीन टीकाकरण की व्यवस्थाओं के आकलन के लिए आज से पंजाब, असम, आंध्र प्रदेश और गुजरात में ड्राई रन भी शुरू किया गया है। भारत में पिछले 24 घंटों में दो सौ उनासी मरीजों की मौत coronavirus के कारण हुई है, जिसके बाद कुल मृतकों की संख्या एक लाख सैंतालीस हजार नौ सौ एक हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में अब तक दो लाख सतहत्तर हजार तीन सौ दस मरीजों का इलाज चल रहा है। यह संख्या कुल मामलों के केवल दो दशमलव सात दो प्रतिशत है। देश में इस बीमारी से ठीक होने वाले लोगों की संख्या बढ़कर संतानवे लाख बयासी हजार छह सौ उनहत्तर हो गई है, जिसमें स्वस्थ होने वालों की राष्ट्रीय दर बढ़कर पंचानवे दशमलव आठ तीन प्रतिशत तक पहुंच गई है।